अगर आपके पास रोड का सेंटर लाइन है और आप उसको आपको उसके एफिक्स इंटर्वल पे एजिस्टिंग प्रॉफाइल है सेम प्रॉफाइल व्यू में तो वह आप कैसे क्रियेट कर सकते हैं आज की वीडियो में यहीं देखेंगे यहां पर स्क्रीन पर आपको नजर आ रहा होगा यहां पर है ए मल्टिपल पुर्फाइल क्रियेट हुए हैं जो के एक जिस्टिंग ग्रॉफाइल को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और यहां पर उनका यह जो नीचे डाटा है वो दिया हुआ है आप लोग देख सकते हैं यहां पर एंजेल का सेंटर लाइन का डाटा है और फानल ग्रॉफाइल का डाटा है डिजाइन का और यहां पर ओजील के लेफ्ट और राइट का ऑफसेट के एलिवेशन है और यहां पर यह जो है वहां पास जो मीडियन है उसके जो ऑफसेट हैं सेंटर लाइन से वहां पर हमें existing ground का जो data required था वो यहां पे हमें निकाला हुआ है और यहां पे यह जो रोड की प्राप्टी है आप वर्टिकल और रिजांटल और सूपर एलिवेशन का जो data है वो भी यहां पे आप ले सकते हैं तो आज की जो वीडियो है उसमें हम सिर्फ existing ground को देखेंगे कि इसके profile हम कैसे create कर सकते हैं तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से request है अगर आप चैनल पे नए हैं तो subscribe जरूर कर लें ताके न्यू आने वारे वीडियो के notification आपको on time मिल सके हैं यहां पर मेरे पास यह एक रोड की center line है यहां पर और इसके median के offset हैं तो हमने सिर्फ center line को यूज करते वे अपने existing profile create करने हैं तो मैं इसको start करता हूं सबसे पहले आपने यहां पर home tap पे आना है और यहां पर यह जो profile का option है इसको आप जैसी expand करेंगे तो यहां पर create surface profile की option मि यहां पर अगर आप देखें तो profile view में यहां पर हमारे पास एक ही original ground का जो है वो data है और यहां पर इसका design profile है तो हमने इसी से अपना जो है वो data जो है वो offset का create करना है तो मैं इसको start करता हूं यहां पर create surface profile तो यहां पर यह जो हमारी angel की surface है यहां पर अभी अगर आप देखें तो यह सिर्फ यहां पर add है अभी हमने इसके offset की profile यहां पर create करनी है तो सबसे पहले जो है मेरे पास जो है वो median edge है तो median edge जो है वो मेरा 1.5 है right side में मैंने जहां पर इसको 1.5 interval जो है वो enter गया और यहां पर मैंने add किया तो यहां पर मेरा minus का sign add करके add करता हूं तो यह हमारा left side का भी यहां पर हो जाए यहां पर अगर आप देखें तो इसके साथ जो पहला वाला है actually यह dash है यह जो लिखा हो है angel dash 1.5 है और यह minus 1.5 का है ठीक है इसी तरह अभी हमें जो है road edge हमारा 7.3 है तो मैं यहां पर left side का add कर देता हूं और इ अगर आप देखें तो यहां पर हमारे पास यह line जो है वो appear हो गई है अभी हमने इसको अपना जो है वो style assign कर देना है style आपके पास already single 3D में दो बने हुए आते हैं आप अपना भी बना सकते हैं इसके लिए मैं यहां पर alignment property में जाता हूं तो यहां पर अभी अगर आप नाम दे देता हूं यहां पर ओके ठीक होगे और यहां पर जो है इसको मैं यह style assign कर देता हूं ओके ओके अभी हम दूसरी profile चेक कर लेते हैं यहां पर ओके यहां पर यह हमारा existing round है यह रहेगी और यहां पर जो next है वह हमारे पास है surface ngl1 के नाम से आई है यह ओके और यह वाली जो है 7.3 की है ओके तो यह हमारा left edge है sorry right edge है ओके यह right इसको मैं equal यह ओके ओके ठीक हो गया और यहां पर मैं इसको right sample profile का नाम जा राइट ogl का जो है style assign कर देता हूं apply कर देता हूं ok कर देता हूं तो यहां पर दो गया style assign हो गया है हमारे और यहां पर यह जो है यह right median की है ओके और okay median right और यहां पर जो है इसको हम यह style assign कर देते हैं है ओके यहां पर यह मारा median left और यह पर यह को हमने इसको यह style assign कर दीए तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं पुरफाइल हमारे जो हमने हमें रुकॉरर्ट थे और यहां पर यहां पर यहां कर ली है अब हमने उसको कहें कि लैवल कर नाुट कर देता हम और यहहां पडह आपने Ihrer फाइल व्यू को लेट करना है और बेंड में चले जाना है और बेंड में यहां पर जो है आपके पास यहां पर सबसे पहले हमारा 7.3 का राइट का है तो यहाँ पे यह जो है 7.3 राइट है और उसके बाद जो है वो हमारा लेफ्ट है 7.3 का तो यह लेफ्ट है यह लेफ्ट है अब ही हमने देखना है मीडियन का तो यह राइट मीडियन है यह राइट मीडियन है ओके मीडियन राइट और यहाँ पे यह जो है मीडियन लेफ्ट है यह मीडियन लेफ्ट आगया है यहाँ पे जस्ट मैं इसको अपलाई करके ओके करता हूँ तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं सारे जो लेवल हैं उनी के हसाब से यहां पर साइन हो के आ गए हैं तो आज की वीडियो का यही टॉपिक था कि आप इसको कैसे कर सकते हैं तो नेक्स वीडियो में हम देखेंगे इन्शाला के डिजाइन परफाइल के लिए हम यह चीज़े कैसे क्रियेट कर सकते हैं थैंक्स वर वाचिंग अल्लाफिस